दूसरों को हमको ना हर बार जब भी हम बात करते हैं मुबाइल फोन की तो चाहिए होती है बेस्ट वैल्यू हमारे पैसे की और अकसर कुछ फोन्स में हमको वैल्यू मिल जाती है मतलब वन प्लस के गरम से बात करते हो नो specially the Nod series in fact the Nod core edition smartphone मुझे लगता है यह वो smartphone है जहां पर हमको हर बार बहुत एक interesting package मिलता है और यहां पर यह जो box है जी हां इसी box के अंदर मेरे बास में है अभी latest oneplus Nod CE4 आज हम इस वीडियो दितरी यह लाइक और शेयर करते हैं और मैं इस बार oneplus ने क्या pack किया है इस नए-ने phone में और क्या oneplus settle हुआ है या अभी भी settle हो रहेगा कोई दूर दूर तक plan नहीं है नमस्कार दूस्तों मेरा नाम है गौरव आप दिख रहे हैं टेकनिकल गुरू जी चलिए शुरू करते हैं तो आपको यह है बड़ा सा बॉक्स अल्दो जबाब दुकान पर जाके इस फोन को लोगे तो आपको यह नहीं मिलेगा आपको मिलेगा यह because this is actual retail box of the latest OnePlus Nord CE4 typical Nords telling me उसमें box आता है और हम बिनने विस्ट के सीधा unbox करते हैं तो अंदर सबसे पहले हमारे पास में यह एक section जहां पर I believe काफी interesting समान होगा because सबसे पहले हमारे पास में है यह case to basically protect the phone फिर है एक SIM tool, Nord वाले stickers, safety guide, quick start guide, OnePlus membership card और Nord team की तरफ से एक letter for you to feel good दोस्तों नीचे हमारे पास में रखा है यह phone और यह आता है brand new Seliden marble color के साथ में देखेंगे इसको बाद में नीचे अगर हम देखते हैं तो what we have is oh this is interesting पहली बार है किसी Nord C line-up में के हमको एक 100 watts का Super VOOC fast charging adapter मिल रहा है भाई this is very exciting and guys finally again something exciting हमारे पास में है OnePlus के iconic red color के USB A to USB C cable अब यहाँ पर बात करते हैं सीधा इस phone की और हटाते है इस protection को भाई क्या बनाया इस phone को I mean marble जैसा है इसका पूरा आपको मिल रहा है flavor और यह है brand new Saladin marble color में यह phone मैं इसको boot करता हूँ you have a closer look और फिरम बात करते हैं कि आखिर इस phone के अंदर क्या pack किया है OnePlus ने guys कितना ज्यादा interesting इस phone का design है अब सबसे परदे तो full marks for making this possible मतलब OnePlus को बोलूँगा काफी iconic एक phone feel हो रहा है इसका दूसरा color भी है grey के shade में आता है थोड़ा metallic feel देता है glossy finish है लेकिन यहां पर यह जो marble वाला पूरा इसका design लग रहा है अगर हम बात करते हैं एक basic design और एक और और वीव के पॉइंटर बीचे तो यहां पर आप दिखोगे तो आपको sides एक्दम flat मिलने वाली है जहां पर इधर हमारे पास में इसका power lock और लॉक पटेंज इसके ठीक उपर हमको volume rocker मिल जाता है उपर हमारे पास में एक बहुत अच्छी बात यह है कि secondary microphone के साथ में IR blaster भी है और फिर हमारे पास में speaker element भी है because आपको इसमे proper dual stereo speakers मिलते हैं left एकदम clean है, नीचे हमारे पास में एक sim tray है, फिर हमारे पास में प्रेंटर microphone, USB-C port और speaker grill पीछे दुस्तोंगर आप दिखोगे न, तो आपको यह ऐसे glossy finish में इसका पूरा पीछे marble like यह design मिलता है जहाँ पे बीच में OnePlus का logo है और एक dual cam setup है और फिर हमारे पास में इधर है flash assembly है एक आपको ऐसा ring type का mechanism मिल जाता है जो primary camera है, जो इसमें सबसे ऊपर लगा है यहाँ पे यह है Sony का Latia 600 sensor के साथ में आने वाला camera which is really interesting और नीचे फिर हमारे पास में लगा है 8 megapixel सा camera ultra wide shots के लिए उसकर हम बात करते हैं यहाँ पे phone में सामने की तरफ तो यह लेके आता है phone 6.67 inches का full HD plus 120 hertz पे चलने वाला एक screen जो की again बहुत एक exciting package बन जाता है अगर आप इसमें games केल रहे हो या अगर आप वीडियो देख रहे हो because यहाँ पे जो screen है इसमें जो हमको colors मिलते हैं या जिस तरीके से आपको पूरा experience मिलने वाला है अगर हम बात करते हैं internals की तो बहुत एक अच्छी performance देने वाला है मतलब बहुत interesting delivery होगी performance की in this price segment specially और मतलब otherwise भी आप game scale रहे हो आप phone को normal use कर रहे हो अगर आप देखो न overall यह पूरा 7 Gen 3 काम करता है आपको कभी भी lag या ऐसा कुछ feel नहीं होने वाला है इस phone में और फिर हमारे बास में साथ में 8 GB की RAM प्लस 8 GB की virtual RAM भी आप इसमें यूज कर सकते हो और फिर RAM, Vita को भी OnePlus ने डाल दिया इस phone में तो वो जो complete app, switching और यह वो सारा जो experience है वो इस phone में आपको बहुत अच्छा मिलेगा अब बात करता हूँ और एक खास चीज की वो यह कि आपको या थे OnePlus का 12 R और 12 R में OnePlus ने अपनी आज तक की सबसे बड़ी बैटरी की उच गते है जो की था 5500 MHz की हमको इस phone में वही 5500 MHz की बैटरी मिल रही है तो मतलब बैटरी backup जो है वो fantastic होने वाला ऐसा लगता है और 7 में 100 watts की fast charging भी है जो कि 29 minutes में 0-200% phone को fast charge कर सकती है तो मतलब ये सब चीजें combined मुझे ऐसा लगता है कि जो experience होने वाला है वो आपका बहुत अच्छा होगा अगर हम बात करते हैं कि उस तो अंदर क्या लगा है इस phone में तो फिलहाल के लिए latest Android version 14 पे चलता है और यहाँ पे है Oxygen OS 14 प्रामिस प्रामिस कर रहा है आपको 2 साल तक Android और तीन साल तक security अपडेट इस फोन के साथ में काफी अच्छी बाते हैं सिर्फ एक चीज़ जो मुझे अच्छी नहीं लेगी वो यह कि यार यूश्वली हम expect नहीं करते हैं कुछ pre-installed applications है यूश्वली हम OnePlus के phone में expect नहीं करते हैं तो OnePlus अगरें को हडाए तो बहुत एक अच्छी बात हो although the good thing is कि हम इनको सीधा यहाँ से uninstall कर सकते हैं which is fine but then again नहीं होता in the first place तो और अच्छा लगता अब गाईज यहाँ पी जो इस phone का एक interesting highlight वाला feature है वो है इसका camera क्योंकि मैंनको जो बताया है जो primary camera है वो है Liteya 600 sensor वाला और यह OIS के साथ में भी आता है तो camera samples के कर हम बात करते हैं तो यह कुछ camera samples है जो हमने इसी phone के front और rear camera के उसकरते वे click किये हैं I mean given the price range, given की कैसा आपको यह पूरा phone का package मिलता है मेरे क्याल से काफ़ी interesting performance है in terms of camera और यहाँ पर OnePlus ने चुटी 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 का भी ध्यान रखे है तो मतलब अगर आप निगलते हैं बहार हलकी बूल की बरसात में तो कोई दिक्यत नहीं है, normal CCTV लगते हैं तो phone आप से काम करेगा और साथ में फिर इसके अंदर वो wet touch वाल टेक्लोजी भी है तो screen अगर तो बहुत गिला भी है, आपके उंगलियां गिली है still precisely अपने phone को यूज कर सकता है यह मेरे कहाल से ऐसा OnePlus बोलता है न, कि जो Nord के अंदर CE line-up होता है वो होता है core edition, मतलब जो जो आपको चाहिए, उतना उतना आपको सब कुछ दे दिया है और कुछ extra जो items हैं वो आपको इसमें से, मतलब गिमिक्स को निकाल दिया है OnePlus ने तो this essentially is an amazing phone, OnePlus Nord CE 4 यहां पर तो इसके दो लग-अलग variants है, अगर आप से बात करता हूँ, मैं प्राइस की तो इसका base variant है, जहां पर है 8GB RAM और 128GB Storage उसकी price है 24,000 रुपीज और फिर है इसका 8GB RAM और साथ में 256GB Storage variant जिसकी price है 26,000 रुपीज तो guys, this is the all new OnePlus Nord CE 4 और मुझे काफी exciting लगा है, the way phone हाथ में फील होता है या जैसा इस पूरे phone की performance है और जो आपको सारे इसके अंदर features मिल जाते है मेरे गाल से काफी लोगों को ये phone पसंद आने वाला है, जैसा की Nord C, 2 या C, 3 बहुत ज़्यादा चल गया था न मुझे रगता है ये phone भी बहुत ज्यादा हिट होने वाला है और काफी लोग, खासकर से students को ये phone बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है वाइस आप बताओ वैसे what's your take, आपका क्या करने इस phone के बारे में, क्या आपका feedback है, आपको ये phone कैसा लग रहा है, नीचे comment करते वे, वीडियो को लाइक शेर करना मत बूलना, और मैं आपसे मिलता हूं सीधा नेक्स्ट वीडियो में, प्लावड में इतना ही, जया हिंद व करने मात रम